हस सरोका जी हाँ आज हम बात करने जा रहे हैं सबसे बड़ा मुद्दा यानि महिला सुरक्षा को लेकर जी हाँ जब से बीजेपी सरकार उत्तर प्रदेश में आई है तब से उसका मानना है कि उत्तर प्रदेश की जो महिला हैं वो निडर होके अपने काम पर जाती हैं और पूरी तरह से स्वतंतर हैं औरका अठी नहीं है तो यह दूसी तरफ देखा जा रहा है कि जो महिला के मैंना हो की की इसी बड़ी घटनां आप कर रहे हैं तो आखीर एक तरफ जो सरकार कर रहे हैं जो सामने आ रही जानते हैं तो आठी ऑफ रेखंशित और हो करती है तो आप पूरी तरह से आप निडर हो के काम करती है तो इसे तमाम मेंलाओं से आएए बाद करते हैं कि अधिर उनकी सक्तुर्ख और पीम्यge. पर फैने सब्सक्राइब तक यह रचे सी निकलती रात उतर डर नहीं रहता है यहार सब्सक्राइब की तर फो रिव्त also prayer do не work तरक्षे नहीं उना बाइंक लद लेडी तर फो ग्चित है मैं कarentाना उनक्ष़ष्ण मैं जब से बीजेपी सरकार आई है मैं अपने आपको काफी सरक्षित महसूस करती हूं बैट अभी भी कुछ डर है जो मुझे रखता है कि काम करने की सरवत है जिन पर जैसे उत्तरप्रदेश के सरकार जो है तमाम जैसे पिंक बूत लेकर पिंक ऐसे तमाम जो पुलिस वाले निकाले और टॉलेट पिंक टॉलेट भी निकाले तमाम लड़कियों के लिए जनाएं आते रहा हैं तो इससे आपको क्या कहना कितनी सुब्ध है आपको मिलती है उन सब पिंक बूत अभी ऐसा में साथ कुछ हुआ तो नहीं कि मुझे उनकी ज़रूरत पड़े बड़ मैं सबसे उनके लिए बाकी चीजों की पेजाना उनसे मदद लेना बहुत असान हो गया कि साथ तरपर जो सरकार है या आम जनता भी कहती है कि बीजेपी सरकाराई तब ही से लड़कियां या मैलाएं सुरक्षित है पहले सरकार तब सुरक्षित नहीं था सुना तो होगा कुछ जो तिंकिंग पहले से ज़्यादा चेंज हो गई है निडर हो कि अपने काम पे जारी है ऐसा आपका सोचना है बिल्कुल ऐसा हो रहा है जबकि पहले जिस तरह से ब्रेस्टाचार और दुराचार बढ़ रहा था उस हिसाब से अब तो काफी कम हो गया है अब लोग देर रा लोग किसी ना किसी वे में आके छेड़ खानी करना या बात करने की कोशिश करना यह सब किया करते थे वैसे अब सब के अंदर थोड़ा तो डर है तो उसकी वज़े से वो इतना जादा महिलाओ को दिक्कत अब नहीं हो रही है क्या चाहरी है सरकासाब और इसमें कुछ सुविदा और मांगना चाहरी कि आपके तिंकिंगे कुछ और इसमें बदलाओ किया जाए देखिए बदलाओ करा सवाल तो बदलाओ तो कुछ और करने चरिए महिलाओ के लिए कि जैसे कुछ योजनाय लाएं उसके महिलाओं को और ज्यादा प्रोसाहन मिलेगा आगे के लिए मेरा नाम डॉक्टर वेगा दुपे आचे ये बताइए कि उत्तर प्रदेश में जब से बीजेपी सरकाराई उनका मानना है कि जो महिलाओं लड़कियां है वो अप सुरक्षित हो गई है पहले के बज़ा तो आप में जा रही है आरी उनका टांस्पोर्टेशन सिस्टम वह भी उनका सेफली होना चाहिए स्टेशन से जाना है कहां पर रहना है अब जैसे अभी तो ओला उबेर है ठीक है लेकिन बहुत सी जगह ऐसी है जैसे कि हम जहांसी की भी बात कर सकते हैं तो यूपी में आती है वहां एदी महला जा रही है लकनौ से जहांसी जा रही है तो वहां रात में दो ड़ाई बजे वह जाती है उसके उसको स्टेशन जाना तो क्या सेक्योर्टी उसके लिए जैसे डैली गवर्मेंट ने किया हुआ प्रीपेट बूत लगाए गई है ऐसे प्रीपेट बूत होते हैं जो कि आप बोल सकता है बड़े बड़े ओविसेर के बच्च होते हैं वह उनको बहुत से महला को क्या करते है उनको परिशान करते था तो वह कंप्रेंड कहां पर करें आज भी उननों को इस बेए अबीडी बने गुण कुछ और बद्ला उसमें करना चाहिए था कि महिला कई भी आ जा सके सभी लोग सैब डिपेंडनेंट है लेकिन बहुत जगह ऐसा होता है कि कभी भी रात में या सुनसान जगह में महला अंसेफ रहती ही है तो वो ऐसा कि कोई ट्रैकिंग सिस्टम होना चाहिए वो कॉल कर सके हमें दे दिया नंबर हमने कॉल कर लिया लेकिन फिब्वी सुनने के लिए कोई नहीं रहता है जैसे कि Uber से अपने आलनाइन ट्रैकिंग चलता है वहां भी ऐसा होने चाहिए कि प्रीपेट सिस्टम होना चाहिए यूबर नहीं है तो वान कॉल सिस्टम होना चाहिए कि जैसे कि आज कल नंबर तो दे दिया गया है कि आप आप ओटो का नंबर तो नंबर भी है कुछ और इसे ट्रैक होने लगता लेकिन अशें नहीं होता है तो कुछ एक सेंगल कॉल सिस्टम सिंगल सिस्टम सेंगल स्टार्ट वने चाहिए कि कहीं भी not only state आल अवर इंडिया उना चाहिए कि जो एक सिंगल नंबर होना चाहिए ताकि महला आरे जाने में सेप्टी महसूस करें कहीं भी खड़ी रहे कोई उनको छेड़ रहा हो तो वहां भी वह उपर कॉल करके एक सेफ महसूस कर सके हूँ मैम आप क्या कहना चाहेंगी कितना महफूस आप उत्तर प्रदिस में करती आपको और पहले से कितना बदला वाया है मेलाओं की शुर्चा में सरकार की बात है तो सरकार चाहिए बीजेपी हो कांग्रेस की हो South की की हो सरकार बदलने से या उसका सिस्टम मजबूत हो जाए उससे फर्क नहीं पड़ता है फर्क पड़ता है लोगों की सोच से उनकी मेंटालिटी से उनके घर के संसकारों से मतलब में बात यह है कि आप अपने घर में जो बच्चे हैं लड़के हैं उनको या इवन जो बड़े हैं उनको सब ऐसे संसकार दीजी यह ऐसी नौबत है उनके मन में ऐसा हो कि अगर लड़की कम कप्टों में भार निकल रही है या अगर गलती से भी उसका दुपटा नीच हो जाता है कुछ भी हो जाता तो वह गलत निगहा से उसको ना देखें और दूसरी चीज जैसे की महिलाओं का आरक्षन होता है हर जगे की मेट्रों मे जा रहे हैं ठीकि अटने केसे लिए ट्रैक होता है हर कुछ जाते हैं तो वह चीज कैसे ठीक होगी और लोग कंप्लेंड करने से डरते क्योंकि वहां पर कमीशन चलता है ब्रस्चाचारी चलती पुलेस वाले खुद उस महिला को ट्रीट नहीं करते हैं पीज़ेपी सरकार अलग से बूत बनाया आपको पिंग सिटी आपको जो अलग टॉलेट दिया है तो इसा इस सुविधाय तमाम सुविधाय मिलाओं के लिए तो वहीं कह रही हूं कि कितना आप उस पर बदलाओं देख रही है मतलब यह डिपेंड करता है अलग-अलग एरिया वाइस भी कुछ जगे इस एरिया में विकास है वहाँ पर जो लोग अच्छा काम कर रहे हैं तो वहाँ पर यह चीज़ दिखती है पर कई जगे नहीं भी है कुछ वाश्रूम साफ नहीं होते हैं वहाँ पर सैनेटरी पैट्स महिलाओं की पार्किंग होगी लेकिन वहाँ पर हर प्रकार की वाँ खड़े रहते हैं महिलाओं की मतलब हेल्प करने के लिए भी कोई नहीं रहता और फिर जब कुछ कहने जाओ कुछ को तो कई लोग तो इसको इसने कंपर कर देगी आप तो यह कहते हैं कि महिला और पुर कर रहे हैं तो आपने देखा उत्तर प्रदेश के जो लड़कियां हैं उनका सब्सक्राइब कहना है कि कहीं ना कहीं जब से उत्तर प्रदेश में बीज़ेपी सरकार आई है काफी वदलावाया है क्योंकि तमाम जो योजनाय जो योगी सरकार जो महिलाओं के लिए लड़क जो लड़कियां और महिलाएं हैं वो अपने बातों से इनका साथ कहना है कि बदलाव तो आया है लेकिन और भी इसमें बदलाव करने की जरूरत है वही अपको बता दे कि जो महिलाएं उनका साथ कहना है कि महिलाओं के लिए और लड़कियों के लिए अगर तमाम जो योगी स अब देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो महिला हैं अब यूपी सरकार में खुशी से हैं और उड़ा कहना है कि हम नीडर होके हम अपने काम को करते हैं अब देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार